नमस्कार, आज हम चर्चा करेंगे वक्र आसन के दूसरे अभ्यास की। जानेंगे वक्रासन की विधि, लाभ और सावधानियों के संदर्भ में। अभ्यास के लिए दोनों घुटनों को सामने करेंगे। पहले अपना दायां घुटना मोड़ेंगे, एड़ी को उठाकर बाईं जंघा के दूसरी तरफ रख देंगे। हाथ दाएं हाथ को पीछे रखेंगे, बाएं हाथ को दाएं घुटने से दाईं ओर घुमाते हुए दाईं एड़ी को पकड़ने का प्रयास करेंगे और गर्दन पीछे दाईं ओर। सारा खिंचाव गर्दन की मांसपेशियों पे, जंघा पे, कमर पे और कंधे पे। पंद्रह से बीस सेकंड तक शरीर को स्थिर रखेंगे। उसके बाद गर्दन सीधी, हाथ वापस और घुटना सीधा। अब इस अभ्यास को दूसरी तरफ से करेंगे। बायां घुटना मोड़ेंगे, बाईं एड़ी को दाएं पैर के दाईं ओर रखेंगे, दाएं हाथ को घुटने के बाईं ओर से घुमाकर दाएं एड़ी या अंगूठे को पकड़ने का प्रयास करेंगे और गर्दन बाईं ओर, पूरी गर्दन पीछे, जंघा दाईं ओर खिंची हुई, गर्दन और कंधों पे पूरा खिंचाव। पंद्रह से बीस सेकंड तक शरीर को स्थिर रखेंगे। उसके बाद गर्दन सीधी, हाथ वापस और घुटना सीधा। इसके अभ्यास से पीठ व कमर लचीली बनती है और मस्तिष्क में रक्त का प्रवाह अच्छे से होता है। लीवर और किडनी को इसके अभ्यास से बल मिलता है, जिससे वह अपना कार्य सहज रूप से कर पाते हैं। वक्र आसन के अभ्यास से गर्दन दर्द, कंधों और पीठ में दर्द, कमर दर्द और शाइटिका जैसी समस्याओं में लाभ मिलता है। पेट और पीठ से संबंधित कोई गंभीर रोग होने पर, अल्सर और हर्निया की समस्या में इसका अभ्यास न करें।